बात करने के लिए लॉगिन करें www.astrotak.com।
मित्रों नमस्कार, मैं हूं आपका मित्र कमल नंदलाल और मैं आप सभी दर्शकों का हार्दिक अभिनंदन करता हूं astro tak की खास प्रस्तुति कमल नंदलाल की भविष्यवाणी आपका राशिफल। इस राशिफल में बात करेंगे मेष से लेकर मीन राशि के राशिफल की, साथ ही साथ आपको बताएंगे राशि अनुसार कुछ सरल उपाय, राशि अनुसार ही आपका शुभ अंक और शुभ रंग भी, पंचांग बताएंगे, दिन का हाल बताएंगे और राशिफल के आखिर में आपको बताएंगे एक ऐसा विशेष उपाय जो आपके जीवन की किसी खास समस्या को चुटकियों में दूर करेगा। तो चलिए राशिफल की शुरुआत करते हैं पंचांग के साथ में। तो दिन है सोमवार का, तारीख है 9 मई 2022, वैशाख शुक्ल अष्टमी पर चंद्रमा कर्क राशि और श्लेषा नक्षत्र में रहेंगे। दिन का शुभ अंक रहेगा दो, शुभ रंग रहेगा सफेद, शुभ रंग शुभ दिशा रहेगी वायव्य, राहुकाल रहेगा सुबह सवा सात बजे से लेकर आठ बजकर छप्पन मिनट तक, रवि योग रहेगा शाम को पाँच बजकर आठ मिनट से लेकर अगले दिन सुबह पाँच बजकर चौंतीस मिनट तक। दिन का सबसे शुभ मुहूर्त रहेगा शाम को पाँच बजकर आठ मिनट से लेकर शाम को छह बत्तीस तक। और विशेष क्या है, वैशाख की दुर्गाष्टमी है और बगलामुखी जयंती है। जी हाँ, माता बगलामुखी का प्राकट्य दिवस और हमारा जो विशेष उपाय है वो भी देवी बगलामुखी से ही जुड़ा हुआ है। बताएंगे आपको वाद विवाद में कैसे जीत मिलेगी, वो प्रोग्राम के लास्ट में आपको बताएंगे। तो चलिए अब शुरुआत करते हैं राशिफल की। राशि नंबर एक मेष यानी एरीज के साथ में। खास काम में भाई बहन सहयोग देंगे, दाम्पत्य मधुरता से भरपूर रहेगा, अर्थ क्षेत्र ठीक रहेगा, अधूरे काम पूरे होंगे, कुंवारों को विवाह प्रस्ताव मिलेगा। उपाय ये करें कि सफेद नीले कपड़ों का कॉम्बिनेशन पहने। शुभ रंग दो रहेगा, शुभ रंग रहेगा सफेद। दूसरी राशि वृष यानी टॉरस की बात करेंगे। काम समय पर पूरे होंगे, लाभ में वृद्धि के योग है, साझेदार की मदद से कारोबारी लाभ होगा, दफ्तर में बेहतर अवसर मिलेंगे, दोस्त सहयोग करेंगे। उपाय ये करें कि चीनी मिट्टी के बर्तन में भोजन करें। शुभ अंक आठ रहेगा, शुभ रंग रहेगा काला। तीसरी राशि मिथुन यानी जेमिनाई की बात करेंगे। कानूनी मामले पक्ष में रहेंगे, नौकरी पेशा को लाभ होगा, मित्रों से मुलाकात होगी, कारोबारी योजना में बदलाव करेंगे, दाम्पत्य बेहतर बना रहेगा। उपाय ये करें कि सफेद फूल तिजोरी में रखें। शुभ अंक सात रहेगा, शुभ रंग रहेगा स्लेटी। बात करेंगे चौथी राशि कर्क यानी कि कैंसर की। खास काम अधूरे रहेंगे, कुछ मामलों में भ्रमित रहेंगे, छात्रों की पढ़ाई बेहतर रहेगी, बने बनाए कारोबारी काम रुकेंगे, घरेलू माहौल में तनाव रहेगा। उपाय ये करें कि पूजा घर में चंदन की अगरबत्ती जलाएं। शुभ अंक चार रहेगा, शुभ रंग रहेगा नीला। पांचवी राशि सिंह यानी कि लियो की बात करेंगे। घरेलू समस्या हल होगी, कामकाज में कड़ी मेहनत करनी पड़ेगी, अचानक धन लाभ होगा, दाम्पत्य रिश्ते सुधरेंगे, कारोबारी साझेदारी से लाभ होगा। उपाय ये करें कि बेडरूम में कर्पूर जलाकर धूप करें। शुभ अंक तीन रहेगा, शुभ रंग रहेगा पीला। छठी राशि कन्या यानी कि वर्गों की बात करेंगे। कामकाज सरलता से पूरे होंगे, कारोबार में उम्मीद से अधिक लाभ होगा, सेहत ठीक रहेगी, शाम परिजनों के साथ में बिताएंगे, छात्र मेहनत करेंगे। उपाय ये करें कि पर्स में चावल के दाने रखें। शुभ अंक सात रहेगा, शुभ रंग रहेगा स्लेटी।
सातवीं राशि तुला यानी कि लिब्रा की बात करेंगे। सेहत में उतार चढ़ाव रहेगा, मन सकारात्मक रहेगा, दफ्तर में विवाद के योग हैं, कार्यक्षेत्र में वृद्धि होगी, आर्थिक परेशानी से छुटकारा मिलेगा। उपाय ये करें कि गरीब कन्या को सफ़ेद कपड़ा दान करें, शुभ अंक आठ रहेगा, शुभ रंग रहेगा काला। आठवीं राशि वृश्चिक यानी कि स्कॉर्पियो की बात करेंगे। सामाजिक प्रतिष्ठा बढ़ेगी, धनार्जन के नए मार्ग मिलेंगे, आर्थिक पक्ष मजबूत रहेगा, कामकाजी महिलाएं सफल रहेंगी, सोचे हुए काम पूरे होंगे। उपाय ये करें कि धर्मस्थल पर सफ़ेद फूल चढ़ाएं, शुभ अंक दो रहेगा, शुभ रंग रहेगा सफ़ेद। नवी राशि धनु यानी कि सेजिटेरियस की बात करेंगे। कारोबारी तरक्की के मौके मिलेंगे, परिजनों के साथ धर्मस्थल जाएंगे, शिक्षक छात्रों को मदद देंगे, कारोबारी खुशखबरी मिलेगी, दाम्पत्य सुखी रहेगा। उपाय ये करें कि तुलसी पर जल चढ़ाएं, शुभ अंक पाँच रहेगा, शुभ रंग रहेगा हरा। छठ दसवीं राशि दसवीं राशि मकर यानी कि कैप्रिकॉन की बात करेंगे। पैसों से जुड़ा जोखिम ना लें, दफ्तर में काम का बोझ रहेगा, हर फैसला सतर्कता से लें, निजी बातें साझा ना करें, कारोबारी यात्रा लाभकारी रहेगी। उपाय ये करें कि रात रानी के इत्र का प्रयोग करें, शुभ अंक एक रहेगा, शुभ रंग रहेगा लाल। ग्यारहवीं राशि कुंभ यानी कि एक्वेरियस की बात करेंगे। कारोबारी तरक्की होगी, दफ्तर में अधिकारीगण तारीफ करेंगे, आत्मबल में वृद्धि होगी, करियर में नए मौके मिलेंगे, माता की सेहत पर ध्यान दें। उपाय ये करें कि दैनिक पूजा पाठ में सफ़ेद फूल चढ़ाएं, शुभ अंक एक रहेगा, शुभ रंग रहेगा लाल। बारहवीं राशि मीन यानी पाइसिस की बात करेंगे। दफ्तर में नई जिम्मेदारी मिलेगी, सरकारी काम सफल रहेंगे, फंसा हुआ धन प्राप्त होगा, सामाजिक कार्यों में भाग लेंगे, परिजनों से संबंध सुधरेंगे। उपाय ये करें कि किसी गरीब बच्चे को मिठाई दान करें, शुभ अंक पाँच रहेगा, शुभ रंग रहेगा हरा। तो दोस्तों अब समय है आज के विशेष उपाय का, वो विशेष उपाय जो वाद विवाद में आपको जीत दिलाएगा। देखिए खास दिन है, देवी बगलामुखी की जयंती का दिन है, उनके प्राकट्य दिवस है। तो ऐसे में क्या करें, देवी बगलामुखी का पूजन करें और देवी बगलामुखी पर आठ पीले कनेर के फूल चढ़ाएं और चढ़े हुए जो फूल हैं वो जल प्रवाह कर दीजिए। और इस पूरे प्रयोग में एक विशेष मंत्र का जाप कीजिए, ओम हलीम बगलामुखी देव्यै नमः। आश्वस्त करता हूँ वाद विवाद में निश्चित जीत मिलेगी। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, कल आपसे फिर मुलाकात होगी, तब तक देखते रहें astro Tak. इजाज़त दीजिए, नमस्कार, नमः शिवाय।